हेलो एवरीवन, आज हमारा टॉपिक है Current Transformer के ऊपर। Current Transformer, इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में ct बोलते हैं। ये ct काम कैसे करते हैं और इसका CT Ratio क्या होता है, एमीटर के साथ इसका कनेक्शन कैसे किया जाता है, इसका बारे में हम लोग डिटेल्स में आज बात करेंगे। नॉर्मली जहाँ पे हम लोग छोटा लोड यूज़ करते हैं, जैसे कम एम्पियर का कोई भी इक्विपमेंट चलता है, तो उसमें हम लोग डायरेक्टली जो फेस को अब एमीटर के डायरेक्ट कनेक्ट हो जाता है। जैसे एक फेज आया, एमीटर में जुड़ गया, फिर उसका एमीटर का फिर आउटपुट में फिर जाके लोड को आगे बढ़ा देता है। लेकिन जो बड़ा हेवी लोड होता है उसमें ऐसा डायरेक्ट आपको एमीटर में देना पॉसिबल नहीं है, तो उसी जगह में हमको ct यूज़ करता है। तो ct का थ्रू जाके एमीटर को एमीटर कनेक्ट होता है। तो ct काम क्या करता है, ct का मेन काम है आपका हाई करंट को वो लो करंट में कन्वर्ट करता है। तो इसका ये मतलब मेन यही काम है। जो हमारा हाई करंट जो फ्लो हो रहा है तो उसको हम लोग लो करंट में कन्वर्ट करके फिर जो एम्पियर मीटर है उसका साथ कनेक्ट होता है। CT as a step up transformer. तो नॉर्मल ट्रांसफार्मर में कैसे रहता है, जो नॉर्मल जो स्टेप अप ट्रांसफार्मर रहेगा तो प्राइमरी साइड में जो कॉइल रहता है उसका जो टर्न है तो सेकेंडरी में उससे ज़्यादा टर्न रहता है। तो प्राइमरी साइड में जो वोल्टेज है तो सेकेंडरी साइड में उससे ज़्यादा वोल्टेज हो जाता है। तो जैसे ये ct है, ct का जो प्राइमरी है तो ct के अंदर से जो हम लोग एक केबल लेंगे वो उसका प्राइमरी कॉइल हो गया और सेकेंडरी कॉइल उसका कोर में रहता है। तो सेकेंडरी का टर्न ज़्यादा रहता है तो उसी हिसाब से करंट उस वोल्टेज उसको ज़्यादा हो जाता है। वोल्टेज जैसे ज़्यादा होता है ऑटोमेटिकली करंट आपका डाउन हो जाता है। तो इस बेस पे ही ct काम करता है। तो CT Ratio, CT Ratio क्या तो क्या होता है, जैसे ये हंड्रेड, हंड्रेड बाई फाइव, तो हंड्रेड बाई फाइव में तो मतलब क्या है, जैसे उसका प्राइमरी साइड में हंड्रेड एम्पियर फ्लो होगा तो सेकेंडरी में, सेकेंडरी पे सिर्फ पाँच एम्पियर ही वो आउटपुट देगा। तो इस, इस टाइप का जैसे आपको two hundred by five, one twenty five by five, तो आपका जो सेकेंडरी में आपको नॉर्मली दो ही टाइप का ct मिलेगा, एक है बटा फाइव और ए वन, और फाइव और वन, इस दो दो टाइप का आपको ct नॉर्मली मिलेगा सेकेंडरी में। और जो प्राइमरी में आपको चेंज होता रहेगा, प्राइमरी में आपको आपका जैसे ट्वेंटी फाइव, टू थाउजेंड, मतलब ये जो सेकेंड प्राइमरी साइड में है ये वेरी करता रहेगा, लेकिन सेकेंडरी में सिर्फ दो ही टाइप का आपको ct आता है, एक बटा फाइव और बटा वन। तो जैसे इसमें 2000 अगर प्राइमरी में, अगर प्राइमरी साइड में 2000 करंट फ्लो होगा तो सेकेंडरी में सिर्फ एक ही एम्पियर वो ct का जो आउटपुट जो करंट है एक ही एम्पियर होगा। तो उस हिसाब से जैसे एम मीटर लगा रहेगा, एम मीटर का भी ऐसा ही सेम रेटिंग का एम मीटर भी लगाना पड़ता है। तो ये जैसे CT ratio 125 बाई फाइव, तो इसको जैसे प्राइमरी में अगर 125 एम्पियर फ्लो होगा तो सेकेंडरी में सिर्फ पाँच ही एम्पियर फ्लो होगा। तो जैसे इसका ये एम मीटर ct के बाद हम एम मीटर लगाएंगे तो एम मीटर में भी ऐसा ही रहेगा, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस बटा पाँच। अभी इसमें क्या होता है, एम मीटर में, एम मीटर में अगर ये फाइव एम्पियर एम मीटर में क्या इनपुट में आएगा तो उसका जो डिस्प्ले है उसमें आपको 125 एम्पियर आपको दिखाएगा। तो चलिए उसको फिजिकली मैं दिखाता हूँ। अभी मेरे पास जो ct है ये फोर्टी बाई फाइव, मतलब प्राइमरी में अगर फोर्टी एम्पियर फ्लो होगा तो सेकेंडरी में सिर्फ ये पाँच ही एम्पियर उसको आउटपुट देगा। और इसका जो क्लास दिख रहा है आपका वन क्लास है और वोल्टेज आपको पॉइंट सिक्स सिक्स से by three point zero K V तक है। इसमें जो पी वन दिख रहा है तो इधर से आपका केबल का एंट्री होगा और जो पी टू है इससे आउट होगा। और इधर आपको दो केबल और दिख रहा है, S two, S one, S two, ये दोनों आपको एम मीटर में कनेक्ट होगा। तो एम मीटर का देखते हैं, ये जो एक एम मीटर दिख रहा है इसमें देखिए एक one twenty five by five, तो इसका जो, जो एम मीटर का जो इनपुट है इसमें अगर फाइव एम्पियर अगर आएगा तो जाके 125 एम्पियर आपको फुल दिखाएगा। तो इसका आगे जो ct लगेगा वो भी one twenty five by five ही लगेगा। एक और एग्जांपल दिखाते हैं। अब ये देखिए ये आपके लोड में है 25 के आसपास ये लोड है, तो इसका जो इनकमिंग में है जो इसका इनपुट आ रहा है 1.6 एम्पियर आ रहा है, तो 1.6 एम्पियर आ रहा है, लेकिन उसका आउटपुट में आपको 25 एम्पियर के आसपास आ रहा है। तो ये ct आपको 1.5 उसको डाउन करके दे रहा है। तो फिर एमीटर फिर दोबारा उसको आपको ज़्यादा करके जो नॉर्मल एक्चुअल जो करंट है उसको दिखा रहा है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगला वीडियो में। Thank you watching for video.